तो पिछले वाली वीडियो में हमने देख लिया था कि हम इसको non - recursive तरीके से कैसे करेंगे। अब हम इस वीडियो में देखेंगे हम इसको recursive तरीके से कैसे करेंगे सॉल्व। ठीक है, तो देख लेते हैं। देखो तो यहाँ पे देखो, पहले हम ये पूरा लिख लेते हैं वहाँ पे कि हम recursive तरीके से कैसे करेंगे। यहाँ पे हमारा है program sum R E C, sum R E C number ले रहा है एक, और क्या ले रहा है यहाँ पे इफ, एक यहाँ पे है if number is equals to is equals to zero, तो ये रिटर्न कर रहा है जीरो। और क्या कर रहा है यहाँ पे नम calculate हो रहा है, int num is equals to number divide modulus ten, और फिर number is equals to number is equals to number divided by ten, और फिर क्या हो रहा है यहाँ पे रिटर्न कर रहे हैं हम यहाँ से return, return num plus sum R E C, और ये नंबर पास कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है अब। तो सबसे पहले यहाँ पे नंबर आएगा one two three four five, ठीक है। तो स्टेप वाइज चलते हैं यहाँ पे। तो देखो स्टेप वन में क्या होगा, स्टेप वन में सम आर ई सी को हम कॉल करेंगे, सम आर ई सी को हम कॉल करेंगे और यहाँ पे नंबर आएगा one two three four five. तो देखो हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हमने नंबर कॉल किया, सम आर ई सी कॉल किया, यहाँ पे, यहाँ पे ले लेते हैं अब यहाँ पे आर ई सी। तो देखो हमने सम आर ई सी को कॉल किया और नंबर पास कर दिया। तो कहाँ पे जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा। तो यहाँ पे हमारा नंबर में आ गया one two three four five. तो देखो ये सम आर ई सी कॉल हुआ। एक हमारी ना स्टैक होती है, देखो यहाँ पे एक स्टैक होती है जो क्या करती है, हमारे फंक्शन जो आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं बार बार आ रहे हैं, तो उनको ना एक जगह पे रखती है। जैसे सबसे पहले ये वाला फंक्शन कॉल हुआ सम आर ई सी, और इसको डिजिट क्या दी one two three four five, one two three four five, इससे कॉल हुआ। ठीक है, अब इस फंक्शन में क्या होगा, जब हमने ये वाला कॉल किया तो देखो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, इसको इग्नोर कर दो, ये हमारी बेस कंडीशन है, हम ये बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले क्या हो रहा है, नम calculate हो रहा है। हमने पहले भी जो non - recursive वाला करा था उसमें भी हमने नम calculate किया था, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, नम calculate करेंगे सबसे पहले। तो num is equals to number modulus ten, तो यहाँ पे क्या होगा one two three four five modulus ten, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा फाइव, तो हमारा नम में आ गया फाइव। अब क्या होगा, अब हमारा जो ये था नंबर, ये हमारा इसकी जो लास्ट डिजिट थी वो हमने यूज़ कर ली। अब हमें ये चार digits पे काम करना है, तो हम क्या करेंगे, इसको अलग कर देंगे इसमें से। तो देखो यहाँ पे हम नंबर में से number is equals to number डिवाइडेड बाय टेन करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे one two three four five divided by ten, तो ये आएगा हमारा वन टू थ्री फोर। अब हमारा नंबर में क्या आ गया, नंबर में आ गया वन टू थ्री फोर। ठीक है, अब हम आगे क्या कर रहे हैं, हम आगे कर रहे हैं दोबारा से सेम फंक्शन कॉल कर रहे हैं। देखो यहाँ पे यही सेम फंक्शन, इसी सेम फंक्शन को दोबारा कॉल कर रहे हैं, बट यहाँ पे ऐड कर रहे हैं नम की वैल्यू। तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे, रिटर्न में लिखा है ना, देखो रिटर्न कर देंगे नम प्लस, नम प्लस इस फंक्शन को दोबारा कॉल करने के लिए sum R E C, but अब यहाँ पे नंबर पास कर रहे हैं। देखो यहाँ पे हम नंबर पास कर रहे हैं, बट अब नंबर की वैल्यू चेंज हो चुकी है, तो नंबर की वैल्यू हो चुकी है वन टू थ्री फोर, तो यहाँ से पास होगा वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो अब क्या होगा देखो स्टेप टू में ये वाला इसके लिए फंक्शन कॉल होगा, तो इसके लिए फंक्शन कॉल होगा sum R E C one two three four के लिए। ठीक है, सेम फंक्शन कॉल किया है तो स्टैक में एक और एंट्री आ जाएगी sum R E C one two three four वाली। ठीक है, तो यहाँ पे अब क्या होगा, सेम चीजें होंगी दोबारा, num is equals to number modulus ten, तो यहाँ पे आ जाएगा one two three four modulus ten, तो ये आ जाएगा यहाँ पे नम में फोर, नम में आ गया फोर। और आगे क्या करना था हमें, नंबर अलग करना था, तो number is equals to, number is equals to number divided by ten, तो यहाँ पे क्या आएगा one two three four divided by ten, one two three आ गया नंबर में। अब हम क्या कर रहे थे, रिटर्न कर रहे थे क्या, num plus sum R E C. तो देखो ये बाद में समझ आ जाएगा हम कैसे कर रहे हैं रिटर्न वाली चीज। नम इज इक्वल वो return num plus sum R E C. इस बार यहाँ पे नंबर जो जाएगा वो ये वाला जाएगा क्योंकि नंबर हमारा अपडेट हो गया वन टू थ्री। चलो नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं अब। देखो ये था स्टेप टू, ये हो गया स्टेप थ्री। स्टेप थ्री यहाँ पे दोबारा कॉल हुआ ना यहाँ पे sum आर ई सी, तो यहाँ पे आएगा sum आर ई सी और यहाँ पे इस बार आया वन टू थ्री, है ना। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, वही num is equals to number modulus ten, तो ये आ जाएगा one two three modulus ten, ये आ जाएगा थ्री। तो हमारा नम में क्या आ गया, थ्री आ गया। उसके बाद number is equals to, number is equals to number divided by ten, यहाँ पे क्या आएगा नंबर डिवाइडेड बाय टेन, तो आ जाएगा one two three divided by ten, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व। तो नंबर में आ गया हमारा ट्वेल्व। और फिर हम बाद में क्या कर रहे थे, रिटर्न कर रहे थे num plus sum R E C और वन टू पास होगा इस बार क्योंकि नंबर अपडेट यहाँ पे वन टू हो चुका है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप।
नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं, स्टेप फोर। स्टेप फोर, तो यहाँ पे क्या होगा, सम आर ई सी दोबारा कॉल हुआ और यहाँ पे देखो ये वाली एंट्री आ जाएगी इस बार, यहाँ पे एंट्री चढ़ा देते हैं। एक तो वन टू थ्री वाली नहीं चढ़ाई हमने, sum R E C one two three वाली, और इस बार हम कॉल कर रहे हैं एक और sum R E C one two. देखो वन टू पे आ गए, अब हम यहाँ पे आ गए, वन टू आया इस बार। दोबारा से करेंगे सेम चीज, num is equals to number modulus ten, और यहाँ पे आएगा वन टू मॉड्यूलस टेन, तो ये आ जाएगा टू, तो नम में आ गया हमारा टू। उसके बाद नंबर अलग कर देंगे, लास्ट वाली डिजिट अलग कर देंगे, तो नंबर डिवाइडेड बाय टेन, तो आ जाएगा वन टू डिवाइडेड बाय टेन, तो ये आ जाएगा वन। और फिर बाद में क्या कर रहे थे हम सब में, रिटर्न कर रहे थे num plus sum R E C, और यहाँ पे वन पास होएगा इस बार, नम में आ गया one. Last step fifth, step five, तो यहाँ पे क्या होगा, दोबारा से कॉल हुआ sum R E C, sum R E C, और यहाँ पे क्या आया इस बार वन आया। ये वाली भी एंट्री चढ़ा देते हैं स्टैक में, तो यहाँ पे आया हमारा सम आर ई सी, इस बार क्या आया वन आया। चलो तो यहाँ पे आया हमारा, यहाँ पे वही चीज करेंगे दोबारा, num is equals to number divide modulus ten, तो वन मॉड्यूलस टेन, तो यहाँ पे आ जाएगा वन, तो नम में आ गया हमारा वन। फिर हम क्या करेंगे, नंबर को अलग कर देंगे, ओ, डिजिट को अलग कर देंगे, number is equals to number divided by ten, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन डिवाइडेड बाय टेन, तो ये हो जाएगा जीरो। इस बार नंबर में क्या हो गया, नंबर में हो गया हमारा जीरो। फिर वही करेंगे, रिटर्न करेंगे यहाँ से num plus sum R E C, और यहाँ पे पास कर देंगे जीरो। अब जीरो के लिए चलेगा, तो अब हम यहाँ पे स्टेप सिक्स में जीरो के लिए कॉल हुआ, ये सम आर ई सी जीरो के लिए कॉल हुआ। अब हमें एक कहाँ, कहीं पे रोकना भी है ना, ये जीरो पे हम रोक रहे थे, उसमें वाइल लूप की हेल्प से हम यहाँ पे हेल्प ले रहे हैं इफ की, कि अगर इफ जो नंबर है, तो देखो हमने यहाँ पे लिख भी रखा है कि इफ ये कंडीशन तभी चलेगी, किसी और में नहीं चलेगी, जब नंबर जीरो हो जाएगा तभी ये कंडीशन चलेगी, तभी इसको बोलते हैं बेस कंडीशन। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब नंबर जीरो हो रहा है तब ये रिटर्न कर रहा है जीरो, मतलब यहाँ पे रोकना है हमें। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब नंबर जीरो हो रहा है, नंबर जीरो हो रहा है, तब यहाँ से रिटर्न क्या हो रहा है, रिटर्न हो रहा है यहाँ से जीरो। तो जब यहाँ से रिटर्न हो जाता है, किसी भी फंक्शन में जब कुछ रिटर्न हो जाता है, तो जो उसके आगे की स्टेटमेंट्स होती है ना वो नहीं चलती। मतलब ये जो हमने यहाँ पे जब नंबर जीरो हो गया ना, तो ये यहीं तक चलेगा, ये आगे वाली स्टेटमेंट्स नहीं चलेंगी इसके लिए, क्योंकि जब भी रिटर्न हो जाता है तो आगे वाली स्टेटमेंट्स नहीं चलती। तो देखो अब जीरो वाली कंडीशन में क्या होगा, यहाँ से जीरो रिटर्न होगा, तो ये वाली एंट्री भी चढ़ा देते हैं सम आर ई सी जीरो वाली। तो यहाँ पे क्या हुआ, सम आर ई सी जीरो वाली एंट्री आ गई है ना। देखो अब क्या होगा, यहाँ से रिटर्न होना स्टार्ट होगा। तो देखो यहाँ क्या हुआ, रिटर्न हुआ जीरो, तो रिटर्न होके जीरो कहाँ जाएगा, कहाँ पे रिटर्न होता है, जहाँ से कॉल किया होता है। तो देखो यहाँ से कॉल किया था, तो ये जो जीरो है वो रिटर्न होके आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ गया, जीरो आ गया। और अब यहाँ पे नम देखते हैं, नम में क्या पड़ा है, तो नम में यहाँ पे वन पड़ा है, तो यहाँ पे आ गया वन प्लस, तो देखो यहाँ पे आ गया one plus zero that is one. और ये भी क्या हो रहा है, यहाँ से रिटर्न हो रहा है, यहाँ से रिटर्न होके जाएगा जहाँ से ये कॉल हुआ था फंक्शन। तो देखो यहाँ से वन रिटर्न होगा, यहाँ से क्या रिटर्न होगा, वन रिटर्न होगा। चलो तो यहाँ से वन रिटर्न होके कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा जहाँ से ये कॉल हुआ था, यहाँ पे आ जाएगा वन। और यहाँ पे नम की वैल्यू क्या है, यहाँ पे नम की वैल्यू है टू, तो यहाँ हो जाएगा टू, तो टू प्लस वन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। तो ये थ्री कहाँ, ये हो जाएगा थ्री, तो ये थ्री अब रिटर्न होगा कहाँ पे, जहाँ से ये कॉल हुआ था। तो देखो रिटर्न होगा थ्री और यहाँ से कॉल होके जहाँ से ये कॉल हुआ था यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ आ गया थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है नम, नम यहाँ पे क्या था थ्री था, तो थ्री प्लस थ्री होगा, तो यहाँ पे थ्री प्लस थ्री कितना होता है, सिक्स होता है। तो यहाँ से क्या रिटर्न होगा, यहाँ से रिटर्न होगा सिक्स, और कहाँ पे रिटर्न होगा, जहाँ से ये कॉल हुआ था ये वाला फंक्शन। तो ये कहाँ से कॉल हुआ था, यहाँ से कॉल हुआ था। तो यहाँ चलते हैं, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स। और ये जो हमने स्टैक लिया था ना, इसमें से एंट्रीज डिलीट होती रहेंगी। जैसे हमने रिटर्न होके यहाँ पर आ गए, फिर रिटर्न होके यहाँ पर आ गए, फिर रिटर्न होके यहाँ पर आ गए, फिर रिटर्न होके यहाँ पर आ गए। अब यहाँ पे हम, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर वाले पे हम। अब यहाँ पे नम की वैल्यू क्या आती है, यहाँ आती फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर। यहाँ से रिटर्न होगा, यहाँ से रिटर्न होगा return six plus four ten, तो यहाँ से टेन रिटर्न होगा। टेन रिटर्न होके कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा, और ये वाली एंट्री भी डिलीट हो जाएगी, तो ये वाली एंट्री भी डिलीट कर देते हैं। अब ये आ गए हम यहाँ पर, देखो यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे आया रिटर्न होके टेन, और इसमें नम में क्या पड़ा था, नम में था फाइव, तो फाइव प्लस टेन कितना होता है, फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन। तो यहाँ से क्या रिटर्न होगा, यहाँ से रिटर्न होगा फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ से रिटर्न होगा फिफ्टीन, तो ये वाली एंट्री भी डिलीट हो जाएगी। और ये कहाँ से कॉल किया था हमने, ये वाला फंक्शन स्टार्टिंग में कहाँ से कॉल किया था, वन टू थ्री फोर, ये हमने मेन वाले में से कॉल किया था। तो ये जो रिटर्न होके ये वाला फिफ्टीन जाएगा, वो जाएगा मेन वाले में। तो देखो यहाँ पे जाएगा रिटर्न होके इस मेन वाले में, तो ये जो फिफ्टीन आया है वो जाएगा sum में, तो यहाँ पे आ गया sum में। तो हम क्या करेंगे लास्ट में sum को प्रिंट कर देंगे। अब इसको रन करके देख लेते हैं। तो देखो enter the number one two three four five, enter किया तो आ गया यहाँ पे फिफ्टीन। और देखो यहाँ पे हमने फंक्शन आर ई सी वाला ही कॉल कर रखा है, ये वाला, तो ये है इसका ये वाला फंक्शन। तो यही एक छोटा सा प्रोग्राम था हमारा, recursive और non - recursive तरीके से निकालना sum ऑफ इट्स digits.